Welcome to Cine Junkies. एक समय पर बॉलीवुड में फिल्म हिट होने का कारण बड़ा बजट और बड़ी स्टार कास्ट को ही माना जाता था, लेकिन समय के साथ अब चीजें बदल रही हैं। पिछले कुछ वर्षों में कई ऐसी स्मॉल बजट फिल्में जो दर्शकों का ध्यान आकर्षित करने में कामयाब रही और बॉक्स ऑफिस पर भी अच्छी खासी कमाई कर डाली। आज हम कुछ ऐसी ही मूवीज की बात करेंगे। नंबर एक, स्त्री। राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर स्टारर फिल्म स्त्री तेईस से चौबीस करोड़ बजट में बनी थी, मगर ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सौ अस्सी करोड़ का बिजनेस की थी। अपनी हटके टैगलाइन की वजह से इस फिल्म ने सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया था। यह फिल्म नलेबा की एक सच्ची घटना पर आधारित थी। यहाँ पर पूजा के चार दिनों में एक महिला की आत्मा पुरुषों का अपहरण कर लेती है। नंबर दो, आलिया भट्ट और विक्की कौशल स्टारर फिल्म राजी ने सभी का दिल जीत लिया था। यह एक स्पाई थ्रिलर मूवी थी जो एक नॉवेल पर बनाई गई थी। फिल्म का बजट 35 करोड़ था और यह फिल्म 200 करोड़ से ज्यादा की कमाई की थी। नंबर तीन, सोनू के टीटू की स्वीटी। कार्तिक आर्यन की फिल्म सोनू के टीटू की स्वीटी बेहद पसंद आई। यह एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जो 30 करोड़ के बजट में बनी थी। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर लगभग 148 करोड़ की कमाई की थी। नंबर चार, बरेली की बर्फी। राजकुमार राव, आयुष्मान खुराना और कृति सेनन की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म बरेली की बर्फी ने लोगों का दिल जीत लिया था। 20 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने लगभग 60 करोड़ का बिजनेस किया था। नंबर पाँच, लुक्का छुपी। कार्तिक आर्यन और कृति सेनन की फिल्म लुक्का छुपी ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाई है। यह फिल्म लिव इन रिलेशनशिप्स के मुद्दे पर बनाई गई थी। साथ ही साथ छोटे शहर की यह स्टोरी लोगों का दिल जीतने में कामयाब हुई थी। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ अट्ठाईस करोड़ का बिजनेस किया था। नंबर छह, सुई धागा। अनुष्का शर्मा और वरुण धवन की फिल्म सुई धागा मिडिल क्लास व्यक्ति की कहानी थी। यह फिल्म 35 करोड़ के बजट में बनी थी। फिल्म ने 125 करोड़ का बिजनेस किया था। नंबर सात, सीक्रेट सुपरस्टार। जायरा वसीम की फिल्म सीक्रेट सुपरस्टार ऑडियंस को इम्प्रेस करने में सफल रही थी। यह फिल्म 15 करोड़ के बजट में बनी थी, जिसने इक्यासी करोड़ का बिजनेस किया था। यह कहानी एक लड़की की थी जो सिंगर बनना चाहती थी। नंबर आठ, हिचकी। बारह करोड़ के बजट में बनी रानी मुखर्जी की फिल्म हिचकी ने बॉक्स ऑफिस पर दो सौ उनतीस करोड़ का बिजनेस किया था। यह फिल्म एक टीचर की कहानी थी। नंबर नौ, अंधाधुन। आयुष्मान खुराना और राधिका आप्टे की इस फिल्म का कुल बजट बत्तीस करोड़ रुपए था, जबकि इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन चार सौ इकतालीस करोड़ तक पहुंचा। अंधाधुन को श्री राम राघवन ने डायरेक्ट किया था। फिल्म में तब्बू ने भी लीड रोल प्ले किया था। नंबर दस, बधाई हो।
एक्टर आयुष्मान खुराना की फिल्म बधाई हो बॉक्स ऑफिस पर दर्शकों का दिल जीतने में कामयाब रही। इस फिल्म का कुल बजट उनतीस करोड़ रुपए था। वहीं फिल्म ने 221 करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन किया था। फिल्म बधाई हो का निर्देशन अमर शर्मा ने किया है। इस फिल्म में आयुष्मान खुराना के अलावा सान्या मल्होत्रा, गजराज राव और नीना गुप्ता जैसे कलाकार मुख्य भूमिका में थे। अगर आपको ये लिस्ट पसंद आई है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं ताकि हम इसका अगला भाग भी ला सकें। और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए। नमस्कार।